नमस्कार मित्रों, मैं एस्ट्रोलॉजर Pramil chaturvedi. मित्रों, आज mulank 3 की बातें होंगी, अर्थात जिन व्यक्ति विशेष का जन्म 3 तारीख, 21 तारीख या 12 तारीख को हुआ है, उनका mulank 3 अर्थात जन्म तारीख ही यह डिसाइड करती है कि आप किस मूलांक से संबंधित हैं, अर्थात mulank 3। मित्रों, mulank 3 का प्रतिनिधि बृहस्पति को माना गया है, जो साहस, श्रम, शक्ति के अलावा आपके धर्म, आपके ज्ञान, आपके विद्या का सूचक की व्यवस्था को चरितार्थ करते हैं। आप mulank 3 से संबंधित हैं तो बृहस्पति की जो चारित्रिक विशेषताएं, प्रकृति स्वभाव का समावेश आपके व्यक्तित्व में सुंदर तरीके से शामिल हो जाता है। मित्रों, बृहस्पति अति शुभकारी प्लैनेट जो देवताओं के गुरु के रूप में जाने गए हैं, माने गए हैं, अर्थात इस जीवन की व्यवस्था में शुभत्व लक्षण से युक्त बृहस्पति यदि आपके मूलांक के रूप में है तो आपको जीवन में आपके साथ क्या होना है, कैसे, किस तरीके से आप अपने जीवन का, अ, संचालन करने वाले हैं। मित्रों, इसी बिंदु क्रम में एक छोटी सी चर्चा आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूं। मित्रों, हस्तरेखा में तर्जनी के इस इंडेक्स फिंगर के मूल का एरिया बृहस्पति का माना गया है और आप जानते हैं, आपको विदित है, जानकारी भी है कि एक महीने तक अर्थात एक राशि में 13 माह तक, मैं क्षमा चाहूंगा, एक राशि में 13 माह तक बृहस्पति ट्रांजिट फेज अर्थात गोचर की व्यवस्था में परिभ्रमित करते हैं, जिनका mulank 3 होता है। अर्थात जब बृहस्पति ट्रांजिट गोचरी व्यवस्था में जब मजबूत स्थिति में होते हैं, इसके अलावा आपकी हस्तरेखा के इस तर्जनी के मूल के परिक्षेत्र में उभार की व्यवस्था रहती है, सुंदर तरीके से रहती है, उनका जीवन उन्नत किस्म का रहता है, अपने जीवन की सुंदर व्यवस्था में वह अपना स्वयं का पदार्पण करते हैं। मित्रों, mulank 3 जो आपकी हस्तरेखा के तर्जनी के मूल हिस्से को इंडिकेट करती है, वहीं आपके लग्न कुंडली में बृहस्पति की किस प्रकार की भावगत स्थिति है, इसके अलावा ankjyotish के सापेक्ष आपकी जन्म तारीख डिसाइड करती है। अर्थात यदि आपका जन्म 3, 12 या 21 तारीख को हुआ है तो आपका mulank 3 है मित्रों, अर्थात आप बृहस्पति से प्रभावित हैं। मित्रों, रोजगार की व्यवस्था हो या आपकी चारित्रिक विशेषताओं की बात हो, आपकी प्रकृति स्वभाव की किस तरीके से आप स्वयं के, अ, व्यवस्था को आप समाज के सापेक्ष कैसे आप प्रदर्शन कर रहे हैं, आपकी व्यवस्था को किस प्रकार से आप रेखांकित करते हुए आप जीवन की इस व्यवस्था में आगे बढ़ रहे हैं। मित्रों, mulank 3 वाले व्यक्ति विशेष की जो विशेषताएं होती हैं, जो चरित्र होता है, प्रकृति स्वभाव की जो व्यवस्थाएं होती हैं, वो अलग किस्म की होती है। अर्थात जो पैसा कमाते हैं उनका द्रव्य अर्थात पैसा टिकता नहीं है, भाइयों से और मित्रों से विशेषकर लाभ की प्राप्ति नहीं होती है, वह उनको यदि क्रोध भी आता है तो तत्क्षण वो शांत भी हो जाते हैं। बिल्कुल बहुआयामी प्रवृत्ति प्रकृति का इस्तेमाल करते हुए धन का संग्रहण भी कर लेते हैं। आजीविका के उस साधन की व्यवस्था में पहुंचते हुए वह जीवन की मध्यकाल को पार कर जाते हैं। अर्थात ऐसे व्यक्ति तर्क प्रधान युक्त तरीके से अपने स्वयं का संचालन करते हैं, कानून का कार्य भी कर सकते हैं। प्रोफेसर, लेक्चरर, शिक्षा देने का कार्य शिक्षक के रूप में वह अपनी व्यवस्था को सुंदर तरीके से संचालित कर सकते हैं। समाज सुधारक के तहत अर्थात एक कल्याणकारी कार्य को अंजाम सुंदर तरीके से वह देते हैं। अच्छे तरीके से वक्तव्य शैली का इस्तेमाल करते हुए वक्ता वाला कार्य भी करते हैं, जो बोलकर शिक्षा देने वाली ऐसी बातें अर्थात आचार्य भी हो सकते हैं। प्रिंटिंग कार्य में भी उनकी सुंदर पकड़ होती है। छापा खाना का व्यवसाय भी कर सकते हैं। अर्थात share मार्केट संगठन के संदर्भ की बात हो, लीडरशिप संबंधी वर्किंग प्रोसीजर की बात हो, पुरातत्व प्रेम संबंधी राजनीति अन्वेषण, अनुसंधान, खोज, शोध कार्य में पारंगत रहते हैं। देव मंदिर से रिलेटेड शुभकारी एथिकल मोरल वैल्यू संबंधी कार्य भी मूलांक 3 वाले विशेषकर पाए जाते हैं। मंत्र संबंधी धार्मिक कार्य, मंत्र बोलने वाला उच्चारण के तहत मंत्र वाहक संबंधी धार्मिक कार्य, सत्संग से रिलेटेड कार्य, देव मंदिर से संबंधित पुजारी वाला कार्य mulank 3 वाले सुंदर तरीके से कर सकते हैं। मित्रों, एथिकल वैल्यू का इंटरप्रिटेशन बृहस्पति करते हैं। इस जीवन की व्यवस्था में सामाजिक कार्य या आपकी मना स्थिति के तरीके से आपकी सोच कैसी है, आपका व्यवहारिक पक्ष कैसा है, उसमें शुभता के लक्षण का जब एप्लीकेशन मोड का समाहन होता है, आपकी कार्यशैली में नैतिकतावाद से युक्त कार्य यदि आप करते हैं तो आप बृहस्पति से प्रभावित हैं। सामाजिक कार्य, समाज सुधार के संदर्भ में यदि कोई कार्य करते हैं, एथिकल नैतिकता, धार्मिक और ईश्वर के प्रति आस्थावान संबंधी क्या कार्य, ज्ञान संबंधी ज्ञान, ज्ञान को बांटने से संबंधित कार्य और सत्संग से युक्त आप दूसरों को आप सुंदर तरीके से एक आदर्शात्मक, एक आइडियलिस्टिक थॉट से युक्त कुछ वक्तव्य शैली का इस्तेमाल करते हुए किसी को सुंदर तरीके से यदि आप मोटिवेट करते हैं तो आप बृहस्पति से युक्त कार्य करते हैं। मित्रों, बृहस्पति अर्थात mulank 3, जब बृहस्पति से व्यक्ति प्रभावित होता है, अर्थात जिनकी जन्म तारीख 3, 21 या 12 होती है, उनकी मूलांक 3 हो जाया करती है। अर्थात mulank 3 का प्रतिनिधि बृहस्पति को माना गया है। बृहस्पति का जो प्रभावशाली जो उनका लक्षण है व्यक्तित्व में शामिल हो जाता है। मित्रों, यद्यपि उनके आचार व्यवहार में बहुत सुंदर संतुलन बना रहता है। जीवन काल अनैतिक कार्य में ऐसे व्यक्ति लिप्त नहीं रहते। अनैतिक कार्य में लिप्त, लिप्त व्यक्ति विशेष की आ, कोई भी व्यक्ति हो, सामने वाला व्यक्ति हो, उन्हें पसंद नहीं करते। मित्रों, शुभ तारीख के रूप में ऐसा देखा गया है कि किसी महीने की तीन, बारह या इक्कीस तारीख को शुभत्व कार्य करते हैं तो उसका निष्कर्ष, उसका रिजल्ट आपको सुंदर तरीके से मिलता है। रंग ट्रीटमेंट के तौर पे, कलर ट्रीटमेंट के तौर पे पीला वस्त्र, पीला रंग का प्रयोग कर सकते हैं। सोमवार, बृहस्पतिवार आपके लिए शुभ दिवस के रूप में आ, माना गया है। रत्न पीला पुखराज, येलो सफायर धारण कर सकते हैं। आपके शुभता का वर्ष उम्र बीतने के पश्चात, अर्थात जब मूलांक 3 आता है, मूलांक 3 का अधिमित्र 6 और 9 को भी माना गया है। अर्थात आप यदि 21 वर्ष के हो रहे हैं तो भागोदय के वर्ष में आ रहे हैं। आप 30 वर्ष के हो रहे हैं, मूलांक 3 में आ रहे हैं, three plus zero is equal to thirty, अर्थात 3 मूलांक में आ रहे हैं। अर्थात शुभ वर्ष के तहत तीसरा वर्ष, बारहवां वर्ष, इक्कीसवां, तीसवां, तैंतीसवां, छत्तीसवां, forty eight, fifty seven, sixty six, seventy five और एट्टी फोर आपके शुभत्व वर्ष के रूप में आप इसे रेखांकित कर सकते हैं। तारीख की बात करें तो अशुभ, अशुभ तारीख में मूलांक 1 से 7 से और इन दो मूलांक से आप दूर रहें। अर्थात तारीख में अशुभ तारीख 1, 7, 16 और 25 तारीख को अवॉइड करें। को, कोई शुभत्व कार्य इस नियत तारीख को आप ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा। मित्रों, सबसे अच्छी बात है कि mulank 3 के मित्र अंक 6 और 9 भी हैं। टेलीफोन, मोटर, वाहन, मकान, इससे संबंधित यदि आप अलॉटमेंट कराते हैं, नंबर का अलॉटमेंट कराते हैं, तो आप 3 मूलांक को पसंद करें या ऐसा कोई अंक हो जो 3 से डिवाइड हो जाए। मित्रों, 7 से विभाजित होने वाला कोई भी अपना मोटर वाहन का जो नंबर होता है उसे आप कदापि ना लें। बिल्कुल यह जो 7 से डिवाइड होता हो या 7 मूलांक हो उसे आप अवॉइड करें। मित्रों, mulank 3 से युक्त व्यक्तित्व जिनकी होती है वह शुभत्व होते हैं। शुभकारी कार्य में उन्हें पारंगत हासिल रहती है। और सबसे अच्छी बात है कि वह उनकी जो व्यक्तित्व से जो वेव्स होते हैं, पॉजिटिव वेव्स की प्राप्ति होती है। यदि mulank 3 वाले आपके आसपास भी एक मित्र के समुदाय के रूप में, मित्रता के रूप में आपके पास हैं, तो आपको भी सुंदर तरीके से प्रभावित कर सकते हैं। mulank 3 वाले जातक ऐसा देखा गया है कि 30 वर्ष तक आंशिक रूप से पीड़ित रहते हैं, डायलेमा में रहते हैं, उन्हें मशक्कत करनी पड़ती है, खासकर जीविका के संदर्भ में वह थोड़े से व्यथित रहते हैं। यद्यपि 30 वर्ष के पश्चात उनका बहुत सुंदर भागोदय होता है। mulank 3 यदि आपका है तो आपके आराध्य देवता के रूप में विष्णु की आराधना करें। विष्णु की आराधना करने का सबसे सुंदर उपाय विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। बृहस्पतिवार को आप व्रत भी रख सकते हैं और नित्य प्रतिदिन प्रातः काल में देसी घी के दीपक के साथ ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः इस मंत्र का आप एक माला 108 आवृत्ति जाप भी कर सकते हैं। मित्रों, उन्नत समय ऐसा देखा गया है कि वर्ष में जिनका मूलांक 3 होता है, उन्नत समय के रूप में 19 फरवरी से 20 मार्च और 21 नवंबर से 20 दिसंबर का जो अंतराल होता है, इस अंतराल में बृहस्पति मजबूत अवस्था में होते हैं। अर्थात इस समय यदि आप कोई श्रेष्ठ कार्य करते हैं, संस्कार संबंधी किसी कार्य की शुरुआत करते हैं, तो आपके लिए यह बेहतर होता है। मित्रों, गोचरी व्यवस्था में एक राशि पर एक राशि पर 13 माह तक बृहस्पति विराजमान रहते हैं। मूलांक 3 से युक्त यदि आप व्यक्ति हैं तो मित्रों, शुभता के लक्षण के साथ, अपने आचार व्यवहार के सुंदर संतुलन के साथ आपको कदापि मांसाहारी भोजन नहीं लेना चाहिए। विष्णु की आराधना में आप तल्लीन हो जाएं, खासकर बृहस्पतिवार के नियत दिवस को उस दिन पीत वर्ण का वस्त्र धारण करें। यदि आप किसी ऑफिस में जाते हैं, आपको अच्छा नहीं लगता है फीलिंग मोड में, तो आप इनर वस्त्र, पीले रंग का इनर वस्त्र धारण करें। मित्रों, एक छोटी सी व्याख्यान mulank 3, यदि आपका जन्म तारीख 3, 12 या 21 है तो आपके प्रतिनिधि बृहस्पति है, अर्थात mulank 3 है। mulank 3 की प्रकृति, स्वभाव और विशेषताओं के साथ इस छोटी सी व्याख्यान के तहत मैं एस्ट्रोलॉजर Pramil chaturvedi, नमस्कार।